हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो भाई आज मैं खड़ा हूँ नेक्सा में और मेरे सामने खड़ी है मारुति सुजुकी की बलेनो, जो कि इनकी सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार है। तो भाई वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अपना सपोर्ट दिखाएं, आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यार, तो सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई ये ग्रे कलर की हमारी बलेनो खड़ी है, कुछ इस तरीके से दिखती है, बहुत ही तगड़ी लुक है, बहुत अमेजिंग लुक है। सामने आप देख रहे हो क्रोम का सुजुकी लिखा है, हनीकॉम ग्रिल है और ग्रिल पे आप देख रहे हो कैमरा भी है आगे। और इस तरीके से नीचे आपको ये स्किड प्लेट दिख जाती है और ब्लैक कलर में आपको ग्रिल दिख जाती है। ये कुछ इस तरीके से इसकी हेडलाइट यूनिट मिलती है, काफ़ी ज़्यादा शानदार है। आप देख रहे हो इसमें आपको लो बीम हाई बीम मिल जाते हैं, डीआरएल्स मिल जाते हैं, नीचे आपको फॉग लैम्प मिल जाते हैं इस मॉडल में, और फॉग लैम्प के ऊपर आप देख रहे हो क्रोम की गार्निश मिल जाती है। तो और गाड़ी का जो ये वाला कलर है, आपने देखा होगा आमतौर पे लोग ब्लैक वाइट इन चीज़ों के ऊपर ही कलर के ऊपर भागते हैं, लेकिन ये ग्रे कलर बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। साइड से आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा तगड़ी लग रही है। एलॉय व्हील्स भी आप देख रहे हो बहुत तगड़े हैं। तो इस तरीके से क्रोम के आपको एलॉय व्हील मिल जाते हैं। क्रोम में आप देख रहे हो ब्लैक कलर की ये गार्निश मिल जाती है और टायर साइज़ भी इसका एक सौ पचानवे पचपन आर सोलह है, तो सोलह इंच के इसमें आपको एलॉय मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहे हैं। बॉडी कलर आप देख रहे हैं, बॉडी कलर कितना सुंदर है। बॉडी कलर जैसा ही इसमें ओ आर वी एम भी दे रखा है, नीचे आपको इंडिकेटर दे दिया जाता है इसमें। और ये आप देख रहे हो डोर हैंडल्स इसमें आपको क्रोम में मिल जाते हैं। ये मिरर के साइड में आपको ये आप देख रहे हो क्रोम की गार्निश मिल जाती है जो ऊपर तक जा रही है। इसमें आपको गार्निश की टेल भी मिल जाती है। अब आपको रियर व्यू दिखाता हूँ इसका। रियर लुक कुछ इस तरीके से दिखती है। एक इसमें आपने देखा है इसकी रियर लाइट जो है वो ग्लेंजा और इसकी दोनों की सेम है। तो ये इस तरीके से भाई इसकी ये ऊपर आपको अमेजिंग सा स्पॉइलर मिल जाता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाते हैं, वाइपर मिल जाते हैं, डिफॉगर मिल जाते हैं, और ये नीचे से आपको इस तरीके से लुक मिल जाती है। ये देखिए भाई बम्पर पर आपको रियर व्यू पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, बम्पर पर ही आपको दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, और ये सुजुकी का लोगो मिल जाता है क्रोम में। ऊपर आपको कैमरा मिल जाता है और कैमरे के देख रहे हो आप सराउंडिंग में आपको क्रोम की मोटी सी गार्निश मिल जाती है जो बहुत अमेजिंग लग रही है। इस तरीके से आपको टेल लाइट्स मिल जाती है, अमेजिंग सेटअप है। टेल लाइट्स में इसकी बहुत ही सुंदर लगती है। यहाँ पर आपका ये हो गया भाई क्रोम का हैंडल। और ये देखिए इसमें इंटीरियर में बहुत अच्छा काम कर रहा है। ये आप देख रहे हो ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन दिया है, सॉफ्ट टच दिया गया है ब्लू कलर में। और ये आप देख रहे हो ग्लॉसी ब्लैक आपको ये कंट्रोल्स में दिया हुआ है। ये देखिए ग्लॉसी ब्लैक और इसके बटन उसमें दे रखे हैं सिल्वर कलर में, जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहे हैं। इंटीरियर इसका बहुत बेहतरीन है। सीट भी आप देख रहे हो तो ब्लू और ब्लैक का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है। फैब्रिक्स में इसमें सीट है, तो आपको एक बार अंदर से मैं दिखा देता हूँ बैठ के, बहुत अमेजिंग लगती है गाड़ी अंदर से यार।
नेक्सा की सबसे बेस्ट गाड़ी है। नीचे आपको देखिए स्पीकर मिल गए, ऊपर आपको ट्यूटर्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ये पुश स्टार्ट मिल जाती है। ये कुछ इस तरीके से इसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं लाइट के और सब। ऊपर आपको ये आपको पता है स्मार्ट स्क्रीन मिल जाती है। ये आपको इस तरीके से क्लस्टर मिल गया है। अभी मेरे पास इसकी की नहीं है। इस तरीके से आपको स्टेयरिंग मिल जाता है। डी कट में ये देख रहे हो आप, डी कट में आपको स्टेयरिंग मिल गया। क्रोम का आपको सुजुकी में लोगो मिल गया। इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स मिल गए और इधर आपको वैसे कंट्रोल्स मिल जाते हैं दूसरे। इतनी बड़ी आपको स्क्रीन मिल जाती है। स्क्रीन बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। एसी वेंट्स देख रहे हो आप, सिल्वर कलर और ब्लैक ग्लॉसी में दे रखे हैं, जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। ये आप देखो एक मतलब सिल्वर कलर की ये देख रहे हो अंदर जो गार्निश दे रखी है, जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रही है। यहाँ पर आपको ऊपर ब्लैक देखने को मिलेगा, पूरा डैशबोर्ड ब्लैक है। ब्लैक के नीचे सिल्वर दे रखा है, सिल्वर के नीचे फिर यार इन्होंने ये ग्लव बॉक्स के साइड में ब्लू कलर का टच दे रखा है, जो बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। यहाँ पर आपको मिल गए एसी कंट्रोल्स ग्लॉसी ब्लैक में और सिल्वर में। ये रखी भाई आपकी की, इस तरीके से आपको की मिलेगी। सिर्फ दो ही ऑप्शन मिलते हैं, लॉक और अनलॉक। तो यहाँ पर आपको ग्लास होल्डर मिल गया, दो ग्लास होल्डर मिल गए। ये आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है और यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। कुछ इस तरीके से ये आप ये आप देखिए ब्लू कलर है, ये ब्लू कलर में बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। मतलब इंटीरियर तो इसका तोड़ है। और ये देखिए ये आपको ग्लव बॉक्स मिल गया। ग्लव बॉक्स में आपको लाइट्स मिल जाती हैं। सामने डोर पे आपको इसी तरीके से ब्लू कलर का ब्लू कलर का सॉफ्ट टच मिल जाता है। यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है, सिल्वर कलर का बटन मिल जाता है। और ये इस तरीके से कुछ सीट सीट इसकी बहुत ही तगड़ी है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स है। इंटीरियर इसका अमेजिंग है, आउटस्टैंडिंग है। और ये आपको आर्म रेस्ट मिल गया जो कि सॉफ्ट टच में मिल जाता है, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है ये भी। और ये आपको गियर मिल गया इस तरीके से भाई ये आपका आगे का इंटीरियर देखने को मिलता है। ये देखियो बाहर उतरते हैं तो जैसे इस पर लाइट पड़ती है डोर पर तो बहुत ही ज़्यादा चमकता है वो ग्लॉसी कुछ ये ब्लू जो कलर दे रखा है बहुत अमेजिंग दे रखा है। ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा तगड़ा लग रहा है, आप देख रहे हो। और फिर साथ में इसके ग्लॉसी ब्लैक दे रखा है, ऊपर आपको क्रोम का हैंडल मिल गया। पीछे आपको कुछ इस तरीके से सीट मिल गई है, इस तरीके से इसमें फिनिशिंग दे रखी है। पीछे की भी आप सीट देख रहे हो तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, मतलब गाड़ी बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। यहाँ पर भी आप देख रहे हो सीट के पीछे भी ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन दे रखा है। पीछे आपको ये इस तरीके से एसी वेंट्स मिल गए, नीचे आपको यूएसबी पोर्ट वगैरह, मतलब आप चार्जिंग के लिए कुछ भी केबल वगैरह लगा सकते हैं। दो आर्म, दो पीछे हेडरेस्ट मिल जाते हैं, पीछे आपको ये प्लेट मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके से भाई गाड़ी दिखती है। गाड़ी मतलब बहुत ही अमेजिंग है। ऊपर आपको ये एंटीना मिल जाता है, यहाँ पर आपको वाइपर वगैरह भी मिल गए। तो गाड़ी बहुत ही अमेजिंग है। ये देखिए इतना ये आपको बूट स्पेस मिल जाता है, बूट स्पेस भी इसका काफ़ी ज़्यादा है। और इसमें एक और अमेजिंग चीज़ है कि आप गाड़ी को इसमें सीट्स वगैरह को आगे फोल्ड कर सकते हो। आगे की तरफ आप इसे धक्का मार दो बस ये फोल्ड हो जाएगी। ये देखिए, मतलब ये देखिए तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, आप इसमें गद्दा बिछा के लेटो भाई, चाहे सामान रखो कुछ भी करो, पूरा आपका एक रूम सा बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको लाइट भी मिल जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग इसमें फीचर्स दे रखे हैं। पहली वाली बलेनो और इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है, काफ़ी ज़्यादा बिल्कुल चेंज कर दिया गाड़ी अंदर से भी और बाहर से भी। बाहर से भी लुक इसकी तोड़ निकाली है और अंदर से तो ये इंटीरियर मैंने आपको दिखाया बहुत अमेजिंग है। तो गाइस वीडियो देखते ही प्लीज़ अपना वीडियो को लाइक कर दें और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।